नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं। चीन को भारतीय सेना की खुफिया जानकारी देने वाला स्वतंत्र पत्रकार गिरफ्तार। दिल्ली के स्वतंत्र पत्रकार राजीव शर्मा को दिल्ली पुलिस ने ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट मामले में गिरफ्तार किया है। आरोप है कि राजीव शर्मा के पास से रक्षा से संबंधित खुफिया दस्तावेज मिले हैं। दिल्ली पुलिस ने शनिवार को बताया कि एक चीनी महिला और उनके नेपाली साथी को भी गिरफ्तार किया गया है। बता दें कि उसने वर्ष 2016 से 2018 तक की जानकारी चीन को दी है। वह चीनी इंटेलिजेंस के लोगों से विभिन्न देशों से मुलाकात करता था। मौसम विभाग के अनुसार बंगाल की खाड़ी में उत्तर पूर्व में कम दबाव का क्षेत्र बन रहा है। 20 सितंबर तक पूर्ण रूप से इसके विकसित होने की संभावना है। इस कारण 20 से 22 सितंबर तक राज्य के कई जिलों में बारिश होने का अनुमान है। बता दें कि पिछले 24 घंटा के दौरान राज्य में मानसून सामान्य रूप से सक्रिय रहा। मौसम विभाग के मुताबिक आज राज्य के कई जिलों में बारिश हो सकती है। आंगनबाड़ी केंद्र में उगी सब्जी बच्चों के भोजन में होंगे सम्मिलित। आंगनबाड़ी केंद्र में अब बच्चों को वहीं पर उगाई गई सब्जी भोजन में दी जाएगी। उसके लिए आंगनबाड़ी केंद्र परिसर में ही मौसमी सब्जी की खेती होगी। बता दें कि विभिन्न तरह की सब्जी की खेती में जैविक खाद का प्रयोग किया जाएगा ताकि बच्चों को मिलने वाले भोजन में भरपूर पौष्टिक तत्व मिल सके। इसके लिए रांची के 18 प्रखंड में 100 आंगनबाड़ी सेविका और कार्यकर्ता को पोषण वाटिका में मौसमी सब्जी का चुनाव कर खेती की बुनियादी जानकारी दी जा रही है। झारखंड में 1222 नए संक्रमितों की पुष्टि हुई, जो बोकारो से 91, चतरा 8, देवघर 17, धनबाद 74, दुमका 13, पूर्वी सिंहभूम 179, गढ़वा 34, गिरिडीह 15, गोड्डा 92, गुमला 25, हजारीबाग 33, जामताड़ा 9, खूंटी 14, कोडरमा 43, लातेहार 17, लोहरदगा 19, पाकुड़ 10, Palamu 65, रामगढ़ 35, रांची 284, साहेबगंज 23, सरायकेला 90, सिमडेगा 4 और पश्चिमी सिंहभूम से 28 मिले हैं। झारखंड में कुल संक्रमितों की संख्या 69,860 है, जबकि 55,697 लोग स्वस्थ हुए और 615 की मृत्यु हो गई। भारत में कुल संक्रमित संख्या 53,98,230 है, जबकि 42,99,724 लोग स्वस्थ हुए और 86,774 की मृत्यु हो गई। भारत में नए केस 92,574 मिले हैं, जबकि 94,384 मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। शनिवार को 10 की मौत हुई है, जो जमशेदपुर, रांची, पश्चिमी सिंहभूम से 2-2, जबकि चतरा, धनबाद, लातेहार, रामगढ़ से 1-1 की मौत हुई है। शनिवार को 1274 मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। एक्टिव केस इस प्रकार है: बोकारो 299, चतरा 281, देवघर 208, धनबाद 877, दुमका 194, पूर्वी सिंहभूम 2819, गढ़वा 147, गिरिडीह 262, गोड्डा 161, गुमला 390, हजारीबाग 639, जामताड़ा 119, खूंटी 302, कोडरमा 803, लातेहार 216, लोहरदगा 180, पाकुड़ 59, Palamu 190, रामगढ़ 659, रांची 3134, साहेबगंज 109, सरायकेला 734, सिमडेगा 321, पश्चिमी सिंहभूम 445 मरीज फिलहाल एक्टिव हैं।
आज 16 जिलों में चलेगा जांच अभियान, 1 लाख जांच का लक्ष्य। रांची समेत राज्य के 16 जिलों में रविवार को रैपिड एंटीजन टेस्ट का विशेष जांच अभियान चलाया जाएगा। इसमें लगभग 1 लाख से अधिक लोगों की जांच का लक्ष्य रखा गया है। बता दें कि राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन के अभियान निदेशक रविशंकर शुक्ला ने संबंधित जिलों के उपायुक्तों को पत्र भेजकर इस बात की निर्देश दिया है। बता दें कि इस जांच अभियान में रांची, जमशेदपुर, धनबाद में 10-10 हजार, बोकारो, हजारीबाग में 7500, गिरिडीह में 6000, पश्चिमी सिंहभूम, रामगढ़, सरायकेला, कोडरमा, चतरा, गोड्डा, Palamu में 5-5 हजार, जबकि दुमका में 4500 जाँच का लक्ष्य रखा गया है। सरना धर्म कोड को लेकर पूरे राज्य में आज बनाई जाएगी मानव श्रृंखला। आदिवासियों के लिए जनगणना प्रपत्र में सरना कोड को सम्मिलित करने की मांग को लेकर राष्ट्रीय आदिवासी इंडिजन धर्म समन्वय समिति भारत, जय आदिवासी केंद्रीय परिषद, आदिवासी छात्र मोर्चा व आदिवासी छात्र संघ के प्रतिनिधियों की बैठक हुई, जिसमें निर्णय लिया गया कि 20 सितंबर को पूरे राज्य में मानव श्रृंखला बनाई जाएगी। इसमें बड़ी संख्या में आदिवासी और मूलवासी सम्मिलित रहेंगे। सहायक पुलिसकर्मियों का वेतन व अनुबंध बढ़ाने को सरकार तैयार। सहायक पुलिसकर्मियों पर लाठीचार्ज और आंसू गैस छोड़े जाने के एक दिन बाद हेमंत सोरेन की सरकार ने कहा कि उनका वेतन और अनुबंध बढ़ाने को सरकार तैयार है। सहायक पुलिसकर्मी अपना आंदोलन समाप्त करे, लेकिन सहायक पुलिसकर्मी अब भी अपनी सेवा को अस्थायी करने की मांग पर अड़े हुए हैं। बता दें कि राज्य के 12 नक्सल प्रभावित जिलों से राजधानी रांची में 8 दिन से डेरा डाले सहायक पुलिसकर्मियों से मिलने के लिए हेमंत सोरेन के दूत के रूप में पेयजल एवं स्वच्छता मंत्री मिथिलेश ठाकुर ने पहुंचे थे। झारखंड में लगेगी देश की पहली इंश्योरेंस लोक अदालत। देश की पहली इंश्योरेंस लोक अदालत का आयोजन 26 सितंबर को झारखंड में होने जा रहा है। इस बीमा लोक अदालत की सुनवाई ऑनलाइन होगी। बता दें कि Jharkhand state legal services authority के कार्यकारी अध्यक्ष व हाई कोर्ट के जस्टिस हरीश चंद्र मिश्र के मार्गदर्शन में इस अदालत की परिकल्पना की गई है। इसके तहत लगभग 10,000 से अधिक मामले अब तक सूचीबद्ध हो चुके हैं। सेटलमेंट से सभी मामलों का निष्पादन किया जाएगा। झारखंड और बिहार के लिए जल्द शुरू हो सकती है बस सेवाएं। बिहार और झारखंड के बीच बस सेवा शुरू करने की तैयारी चल रही है। इस संबंध में बिहार की नीतीश कुमार की सरकार ने झारखंड के हेमंत सोरेन सरकार को पत्र लिखा है। यह चिट्ठी बिहार सरकार के परिवहन विभाग ने लिखा है। बताया जा रहा है कि विभाग चाहता है कि जल्द से जल्द दोनों राज्यों के बीच बस सेवाएं शुरू की जाए ताकि लोगों को आने जाने में सहूलियत मिले, साथ ही बस मालिकों को भी आमदनी शुरू हो जाए। 35 दिन में 1.5 करोड़ मानव दिवस का सृजन करेगा झारखंड। कोरोना संकट के बीच झारखंड में लोगों को रोजगार देने और कुपोषण मिटाने के लिए बड़े पैमाने पर अभियान चलाने की तैयारी की गई है। लक्ष्य तय किया गया है कि 35 दिन में मनरेगा के तहत 1.5 करोड़ मानव दिवस का सृजन किया जाए ताकि लोगों को रोजगार मिल सके। इतना ही नहीं, कुपोषण मिटाने के लिए 6 महीने के भीतर 5 लाख परिवारों को दीदी बाड़ी योजना से जोड़ा जाएगा। बता दें कि ग्रामीण विकास विभाग की सचिव आराधना पटनायक की अध्यक्षता में यह बैठक कर निर्णय लिया गया।
एनटीपीसी के खिलाफ 10 सूत्री मांगों को लेकर 11 गांवों के लोगों का धरना जारी। हजारीबाग जिला के बड़का गांव प्रखंड में 10 सूत्री मांगों के समर्थन में 11 गांवों के लोगों का अनिश्चितकालीन धरना जारी है। इससे कोयला की ढुलाई ठप है और अब तक सैकड़ों करोड़ रुपए का नुकसान कोयला कंपनी, रेलवे, भारत सरकार और झारखंड सरकार को हो चुका है। बता दें कि बड़का गांव के विधायक अम्बा प्रसाद ने उनके आंदोलन का समर्थन किया है। कहा है कि रैयतों की मांग जायज है, कंपनी को उनकी मांगों को मान लेना चाहिए। लोहरदगा में पुलिस एवं सुरक्षा बलों पर हमले की बड़ी साजिश नाकाम। लोहरदगा जिला में पुलिस एवं सुरक्षा बलों पर हमले की नक्सलियों की बड़ी साजिश को नाकाम कर दिया गया है। बता दें कि केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल CRPF की 158वीं बटालियन लोहरदगा जिला पुलिस एवं सैंट की टीम ने मोरहू करचा टोली जंगल के पास से कई सामग्री बरामद किया है। इसे पुलिस एवं सुरक्षा बलों पर हमले के लिए छुपाकर रखा गया था। छिन्नमस्तिके मंदिर खुलवाने के लिए हाई कोर्ट में जनहित याचिका दायर। रजरप्पा स्थित मां छिन्नमस्तिके मंदिर आम लोगों के लिए खोले जाने की मांग को लेकर पूर्व मंत्री माधवलाल सिंह ने झारखंड हाई कोर्ट में शनिवार को जनहित याचिका दायर की है। दायर याचिका में कहा गया है कि कोरोना महामारी के कारण मंदिर के बंद होने से स्थानीय लोगों को काफ़ी कठिनाइयों का सामना करना पड़ रहा है। दुकानदार, पूजा पाठ, फल फूल विक्रेता, नाव चालक, होटल दुकानदार के बीच जीवन यापन की समस्या खड़ी हो गई है। झारखंड राज्य खाद्य सुरक्षा योजना 15 नवंबर से शुरू, 15 लाख को मिलेगा लाभ। राज्य में खाद्य सार्वजनिक वितरण और उपभोक्ता मामले विभाग की ओर से 15 नवंबर से झारखंड राज्य खाद्य सुरक्षा योजना का शुभारंभ किया जाएगा। इसे लेकर शनिवार को राज्य के उपायुक्त छवि रंजन ने एक बैठक की। बैठक में छवि रंजन ने बताया कि झारखंड राज्य खाद्य सुरक्षा योजना को झारखंड राज्य मंत्रिमंडल ने 8 सितंबर को मंजूरी दी है, जिसके तहत प्रति लाभुक 5 किलोग्राम खाद्यान्न प्रति माह 1 रुपये प्रति किलोग्राम की दर से दिया जाएगा। इसे 15 लाख लोगों को आच्छादित किया जाना है। बता दें कि झारखंड राज्य खाद्य सुरक्षा योजना के लिए आवेदन ऑफलाइन और ऑनलाइन दोनों मोड से किए जाएंगे। ऑनलाइन के लिए www.aahar.jharkhand.gov.in पर आवेदन किया जा सकता है। रघुवर सरकार में पारा शिक्षक व हेमंत सरकार में सहायक पुलिसकर्मी पर जुल्म ढाया गया। आम आदमी पार्टी के जिला संयोजक एवं उप प्रमुख डीएन सिंह ने आंदोलनरत सहायक पुलिसकर्मियों पर लाठीचार्ज की निंदा की है। उन्होंने कहा कि अपनी जायज मांगों को लेकर आंदोलन कर रहे सहायक पुलिसकर्मियों पर रांची जिला पुलिस द्वारा लाठीचार्ज किया जाना सरकार के तानाशाही रवैया को प्रदर्शित करता है। जिस तरह रघुवर सरकार में पारा शिक्षकों पर लाठी चलाई गई और सरकार ने आंदोलन को कुचलने का प्रयास किया था, वही रवैया हेमंत सरकार सहायक पुलिसकर्मियों पर अपना रही है।
केंद्र सरकार ने डीवीसी का 5608 करोड़ बकाया 15 दिनों में चुकाने के लिए राज्य को दिया नोटिस। केंद्र सरकार ने राज्य सरकार को डीवीसी से खरीदे गए बिजली का 5608 करोड़ रुपए का बकाया 15 दिन में चुकाने के लिए नोटिस दिया है। समय की उल्टी गिनती 11 सितंबर को नोटिस जारी होने के दिन से शुरू हो गई है। बता दें कि ऊर्जा मंत्रालय ने राज्य सरकार को स्पष्ट किया है कि यदि जेवीवीएनएल ने दिए गए समय में डीवीसी का बकाया भुगतान नहीं किया तो 2017 में हुए त्रिपक्षीय समझौते की शर्तें के तहत राज्य सरकार के आरबीआई खाते से यह बकाया 1417 करोड़ की 4 किस्तें में बरामद किया जाएगा। राज्य का खजाना खाली, सीएम के परिवार का भर रहा खजाना, मरांडी। भाजपा विधायक दल के नेता बाबूलाल मरांडी ने कहा है कि राज्य का खजाना खाली कर मुख्यमंत्री के परिवार का खजाना भरा जा रहा है। प्रदेश में राजस्व स्रोतों पर लूट मची है। मरांडी ने भाजपा विधायक दल की बैठक के बाद पत्रकारों के बातचीत के दौरान यह आरोप लगाया है। मरांडी ने कहा है कि प्रदेश में बालू, पत्थर और कोयला का अवैध खनन बहुत बढ़ गया है, यहीं से राज्य का खजाना भरता है। आईटीआई में रिक्त पदों पर जल्द नियुक्ति हो, हाईकोर्ट। झारखंड हाईकोर्ट ने राज्य से सभी आईटीआई संस्थानों से रिक्त पदों को जल्द भरने का निर्देश दिया है। शुक्रवार को एक जनहित याचिका पर सुनवाई करते हुए चीफ जस्टिस डॉक्टर रवि रंजन और जस्टिस सुजीत नारायण प्रसाद की अदालत ने कहा कि सरकार को रिक्त पदों को भरने में विलंब नहीं करना चाहिए। सरकार ने राज्य के युवाओं को तकनीकी कौशल करने के लिए इतना बड़ा इंफ्रास्ट्रक्चर बनाया है तो इसका इस्तेमाल भी किया जाना चाहिए। एचईसी सरकारी संस्थानों को लीज पर 32 एकड़ जमीन देगा। गंभीर आर्थिक संकट से उबरने के लिए एचईसी ने अपनी जमीन लीज पर देने का निर्णय लिया है। जमीन को लीज पर देने से उसे 300 करोड़ से अधिक की राशि मिलेगी। बता दें कि इस राशि का उपयोग कार्यशील पूंजी के रूप में किया जाएगा। आदित्यपुर के युवा इंजीनियर भाइयों ने मरीजों की मदद के लिए रोबोट तैयार किया। आदित्यपुर औद्योगिक क्षेत्र के युवा इंजीनियर भाइयों ने कोरोना मरीज की मदद के लिए एडवांस सिस्टम रोबोट तैयार किया है। यह रोबोट डॉक्टर और नर्स की तरह मरीजों से उनका हालचाल जानेगा और उनके इलाज में भी मदद करेगा। बता दें कि 75,000 की कुल लागत वाला यह रोबोट कोरोना के इलाज में अहम भूमिका अदा करेगा। सही गलत का आकलन करने के बाद ही लाएंगे land mutation bill, Hemant Soren. विधानसभा में लैंड म्यूटेशन बिल को लेकर पीछे हटी राज्य सरकार ने इसे गलत और सही का आकलन करने की प्रक्रिया से जोड़ा है। शुक्रवार को इस बाबत सत्तारूढ़ दलों की बैठक के बाद मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा कि सरकार सही और गलत का आकलन करने के बाद ही कोई विधेयक लाएगी। लोगों के सुझाव पर विचार करना आवश्यक है। सरकार सभी सुझावों पर गंभीरता से विचार करेगी।
Garhwa police द्वारा जब्त 70 मवेशियों को लूट ले गए पशु तस्कर। गढ़वा जिला के श्री बंसीधर नगर थाना क्षेत्र के भोजपुर गांव के कांजी हाउस से पशु तस्कर 70 मवेशियों को हथियार के बल पर लूट ले गए। इनमें गाय, बैल, बछड़ा व बाछी थे। बता दें कि इन मवेशियों को रमना थाना पुलिस के द्वारा पकड़ा गया था। इस संबंध में कांजी हाउस संचालक धर्मेंद्र पासवान ने थाने में आवेदन देकर कार्रवाई करने की मांग की है। मेदिनीनगर में देह व्यापार का भंडाफोड़, 6 युवक युवतियां हिरासत में। पलामू जिला मुख्यालय मेदिनीनगर के एक होटल में देह व्यापार का धंधा चल रहा था। शुक्रवार को रेडमा ओवरब्रिज के पास स्थित SS लोक होटल में पुलिस ने छापेमारी की। इस बीच पुलिस ने 6 लोगों को हिरासत में ले लिया है। इनमें 3 लड़कियां व 3 लड़के सम्मिलित हैं। पुलिस सभी से पूछताछ कर रही है। होटल में देह व्यापार से संबंधित जानकारी पुलिस को मिली थी। रांची से कोलकाता के लिए हवाई यात्रा शुरू। रांची से शनिवार से इंडिगो की फ्लाइट कोलकाता के लिए शुरू हो गई है। यह फ्लाइट हफ्ते में 3 दिन मंगलवार, बुधवार और शनिवार को चलेगी। बता दें कि शनिवार से इसकी शुरुआत हुई। यह फ्लाइट शनिवार को रांची से रात 8 बजे रवाना होकर 9:05 में कोलकाता पहुंचेगी। उधर कोलकाता से शाम 6:15 पर रवाना होकर फ्लाइट 7:10 पर रांची पहुंचेगी।
यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों को व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम पर शेयर करें। आप कमेंट में अपना सुझाव दे सकते हैं। Thank you.